नमस्कार, मैं हूं आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News. बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी और दुखद खबर से। इस वक्त की बड़ी खबर, दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार का निधन हो चुका है। अट्ठानवे साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली। दिलीप कुमार लंबे वक्त से चल रहे थे बीमार। मुंबई के खार हिंदुजा अस्पताल में उन्होंने अंतिम सांस ली। दिलीप कुमार के निधन से देश में शोक की लहर, ट्रेजेडी किंग के नाम से जाने जाते थे। दिलीप कुमार हिंदी सिनेमा के दिग्गज कलाकार दिलीप कुमार का निधन हो गया है। आज दिलीप कुमार ने अट्ठानवे साल की उम्र में अंतिम सांस ली है। दिलीप कुमार के निधन में देश में शोक की लहर है। ट्रेजेडी किंग के नाम से जाने जाते थे दिलीप कुमार। बताया जा रहा है कि लंबे वक्त से दिलीप कुमार बीमार चल रहे थे। मुंबई में कई बार उन्हें अस्पताल में भी भर्ती कराया गया था और आज बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग ने अंतिम सांस ली है। दिलीप कुमार के निधन से बॉलीवुड और देश में शोक की लहर है। कई दिग्गज उन्हें नमन कर रहे हैं। दिलीप कुमार ने सुबह साढ़े सात बजे मुंबई के खार हिंदुजा अस्पताल में अंतिम सांस ली। अस्पताल के डॉक्टर पारकर जो उनका इलाज कर रहे थे, उन्होंने दिलीप कुमार के निधन की पुष्टि की है। दिलीप कुमार पिछले एक महीने में दो बार अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। पाँच जुलाई को ही दिलीप कुमार के ट्विटर हैंडल से उनकी हेल्थ का अपडेट दिया गया था। वहीं दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार का निधन हो चुका है। दिलीप कुमार की पत्नी सायरा बानो द्वारा बयान में कहा गया था कि दिलीप कुमार की तबीयत में सुधार हो रहा है, वह अभी भी अस्पताल में ही हैं, आप उन्हें अपनी दुआओं में रखें। लेकिन इस हेल्थ अपडेट के दो दिन बाद ही दिलीप कुमार इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए। आपको बता दें कि 11 दिसंबर 1922 को ब्रिटिश इंडिया के पेशावर में जन्मे दिलीप कुमार का असली नाम मोहम्मद यूसुफ खान था। यूसुफ खान ने अपनी पढ़ाई नासिक में की थी। राज कपूर उनके बचपन में ही दोस्त बन गए थे। मानो वहीं से दिलीप कुमार का सफ़र बॉलीवुड में शुरू हो गया था। करीब 22 साल की उम्र में ही दिलीप कुमार को पहली फिल्म मिल गई थी। अट्ठानवे साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांस ली और वहीं आपको बता दें 1944 में उन्होंने फिल्म ज्वार भाटा में काम किया था, लेकिन उनकी इस फिल्म की अधिक चर्चा नहीं हो पाई थी। दिलीप कुमार ने करीब पाँच दशक के करियर में साठ के करीब फिल्में दी थी। दिलीप कुमार ने अपने करियर में कई फिल्मों को ठुकरा भी दिया था, क्योंकि दिलीप कुमार का मानना था कि फिल्में कम हो लेकिन बेहतर हो। लेकिन दिलीप कुमार को मलाल भी रहा था कि वह प्यासा दीवार में काम नहीं कर पाए थे। वहीं इस वक्त की बड़ी और दुखद खबर, दिग्गज नेता अभिन दिलीप कुमार का दिलीप कुमार ने दिलीप कुमार की ने अंतिम सांस ली है। आपको बता दें कि दिलीप कुमार ने हिंदुजा अस्पताल में अंतिम सांस ली है। हिंदी सिनेमा हिंदी सिनेमा के दिग्गज कलाकार दिलीप कुमार का निधन हो गया। आज दिलीप कुमार ने अट्ठावन साल की उम्र में अंतिम सांस ली है। बताया जा रहा है कि लंबे वक्त से बीमार चल रहे थे। आज बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग ने अंतिम सांस ली। कुमार के निधन से बॉलीवुड और देश में शोक की लहर है। कई दिग्गज उन्हें नमन भी कर रहे हैं। अस्पताल के डॉक्टर पारकर जो उनका इलाज कर रहे थे, उन्होंने दिलीप कुमार के निधन की पुष्टि की है। दिलीप कुमार को पिछले एक महीने में दो बार अस्पताल में भर्ती कराया गया था। पाँच जुलाई को ही दिलीप कुमार के ट्विटर हैंडल से उनकी हेल्थ पर अपडेट दिया गया था। दिलीप कुमार की पत्नी सायरा बानो द्वारा बयान में कहा गया था कि दिलीप कुमार की तबीयत में सुधार हो रहा है, वह अभी भी अस्पताल में ही हैं, आप उन्हें अपनी दुआओं में रखें। लेकिन इस हेल्थ अपडेट के दो दिन बाद ही दिलीप कुमार इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए। बता दें कि 11 दिसंबर 1922 को ब्रिटिश इंडिया के पेशावर में जन्मे दिलीप कुमार का असली नाम मोहम्मद यूसुफ खान था। यूसुफ खान ने अपनी पढ़ाई नासिक में की थी। राज कपूर उनके बचपन में ही दोस्त बन गए थे। मानो वहीं से दिलीप कुमार का सफ़र बॉलीवुड में शुरू हो गया था। करीब 22 साल की उम्र में ही दिलीप कुमार को पहली फिल्म मिल गई थी। 1944 में उन्होंने फिल्म ज्वार भाटा में काम किया था, लेकिन उनकी इस फिल्म की अधिक चर्चा नहीं हो पाई थी। दिलीप कुमार ने करीब पाँच दशक के करियर में 60 फिल्में की थी। दिलीप कुमार ने अपने करियर में कई फिल्मों को ठुकरा भी दिया था, क्योंकि दिलीप कुमार का मानना था कि फिल्में कम हो लेकिन बेहतर हो। लेकिन दिलीप कुमार को मलाल भी रहा था कि वह प्यासा दीवार में काम नहीं कर पाए थे।